हेलो एवरीवन, दृष्टि के Teaching Exams यूट्यूब चैनल में एक बार फिर से आपका स्वागत है। मैं हूं गीतांजलि शुक्ला। जैसा कि आप सभी जानते हैं, हम यहाँ केंद्रीय शिक्षक पात्रता परीक्षा यानी central teacher eligibility test CTET के Previous Year Questions पर चर्चा कर रहे हैं, जिसमें प्रीवियस ईयर क्वेश्चन में भी कौन सा सब्जेक्ट, जिसमें हम भूगोल विषय के Previous Year Questions में चर्चा कर रहे हैं। ध्यान रखिएगा ये भी किस सेगमेंट में शामिल है या CTET के किस सेगमेंट में आता है, तो ध्यान रखें यह सामाजिक विज्ञान के अंतर्गत आता है। और सामाजिक विज्ञान में भी जो प्रश्न पत्र दो है, ध्यान रखें प्रश्न पत्र दो में कक्षा छह से कक्षा आठ के लिए भूगोल विषय जो शामिल किया गया है सिलेबस में, ये जो खंड शामिल किया गया है, इसमें Geography के ही विगत वर्षों के प्रश्नों पर हम यहाँ चर्चा कर रहे हैं। इन प्रश्नों पर चर्चा करने का मुख्य उद्देश्य यही है ताकि जब आप एग्जाम की तैयारी करें तो आप एग्जाम के सिलेबस को सिलेबस के साथ साथ या सिलेबस को पढ़ने के साथ साथ Previous Year Questions को भी देख पाएँ और आप अपनी जो भी आपके पास तथ्य हैं, तथ्यों का रिवीजन कर पाएँ, उन तथ्यों को ठीक से समझ पाएँ, आपने जो समझा है आप उसे कहीं ना कहीं यहाँ धार दे पाएँ। ठीक है, तो ध्यान रखिएगा सब्जेक्ट क्या है, Geography यानी भूगोल। चलिए शुरू करते हैं और देखते हैं हमारे पहले प्रश्न को। पहला प्रश्न है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए, जिसमें कथन है क्रमशः पृथ्वी का गुरुत्वाकर्षण बल वायुमंडल को प्रभावित करता है, दूसरा कथन है वायुमंडल में एक ही प्रकार की गैस पाई जाती है, और तीसरा है जैवमंडल पृथ्वी का एक संकीर्ण क्षेत्र है जहां केवल स्थान और वायु परस्पर मिलते हैं। ठीक है, हमें सही विकल्प का चयन करना है, केवल एक सही है, केवल दो सही है, केवल तीन सही है या केवल एक और तीन सही है। यदि इस प्रश्न की सही जवाब की बात करें तो देखिए प्रश्न में क्या कहा गया है, पृथ्वी का गुरुत्वाकर्षण बल वायुमंडल को प्रभावित करता है। यह कथन बिल्कुल सही है। हम सभी जानते हैं कि जो हमारी पृथ्वी है उस पृथ्वी के ऊपर कुछ किलोमीटर तक क्या है, वायु का आवरण है, वायु की विभिन्न परतें हैं। इसमें केवल एक प्रकार की नहीं बल्कि विभिन्न परतों के विभिन्न प्रकार की वायु पाई जाती है। और ये जो गैसों की परतें हैं, ये जो गैसों की लेयर है, यही मिलकर वायुमंडल का निर्माण करती है। और यह लेयर, ये जो गैसों की परतें हैं जिन्हें हम वायुमंडल के नाम से जानते हैं, ये गुरुत्वाकर्षण के माध्यम से पृथ्वी से क्या है, जुड़ी हुई है, पृथ्वी की तरफ क्या है, पृथ्वी के ऊपर क्या है, कार्य कर रही है। तो कहीं ना कहीं ये एक एनवेलप की तरफ की तरह कार्य करता है, एक कवर की तरह कार्य करता है और यह पृथ्वी के वायुमंडल के माध्यम से ही पृथ्वी से क्या है, कनेक्टेड है। तो यहाँ पर पहला कथन क्या हो जाएगा, सही, कि पृथ्वी का गुरुत्वाकर्षण बल वायुमंडल को प्रभावित करता है। दूसरा, वायुमंडल में एक ही प्रकार की गैस पाई जाती है, कथन गलत है। क्यों? क्योंकि क्योंकि वायुमंडल में कई प्रकार की गैसें पाई जाती हैं, कुछ गैसें स्थायी गैसें होती हैं और कुछ गैसें अस्थायी गैसें होती हैं। ठीक है, और जैसे हम जानते हैं कि नाइट्रोजन, ऑक्सीजन, या इन गैसों का प्रतिशत वायुमंडल में निश्चित है, है ना। और कुछ ऐसी गैसें हैं जो अस्थायी हैं, जिनका परसेंटेज क्या हो रहा है, चेंज होता है, बदलता जाता है, जिसमें कार्बन डाइऑक्साइड भी शामिल हो जाती है। ठीक है, तो ध्यान रखिएगा दूसरा कथन गलत हो जाएगा, क्यों? क्योंकि एक से अधिक प्रकार की गैसें वायुमंडल में पाई जाती हैं। तीसरा, जैवमंडल पृथ्वी का एक संकीर्ण क्षेत्र है जहां केवल एक जहां केवल स्थान और वायु परस्पर मिलते हैं। देखिए यह कथन गलत है क्योंकि इसमें लिखा है केवल स्थान और वायु, जबकि जब हम जैवमंडल की बात करें, देखिए जैवमंडल पृथ्वी का एक संकीर्ण क्षेत्र तो है, लेकिन यहाँ पर स्थल, जल और वायु तीनों मिलते हैं। ध्यान रखिएगा, स्थल, जल और वायु ये तीनों मिलते हैं और इन तीनों के माध्यम से जो जीव जंतुओं से के साथ या पूरा वह जो एक मंडल का, निर, का निर्माण होता है जिसमें जीव जंतु भी पाए जाते हैं, वही दरअसल जैव मंडल कहलाता है। तो ध्यान रखिएगा कि ये सारी चीजें इसके भीतर शामिल हो जाती हैं। ठीक है, तीनों चीजें इसमें शामिल होती हैं। तो यहाँ पे लिखा है केवल स्थान वायु, इसलिए वजह से तीसरा कथन गलत है, केवल एक कथन सही है। तो ऑप्शन ए इस प्रश्न का सही जवाब है, केवल एक। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, जैवमंडल के विषय में सबसे उपयुक्त है। ध्यान रखिए जैवमंडल, जैवमंडल में अभी हमने पढ़ा जैवमंडल में क्या क्या शामिल है, जीव जंतु भी शामिल हो गए, हमने देखा स्थल भी शामिल है, वायु भी शामिल है, जल भी शामिल है। तो ये सारी चीजें मिलकर ही जैवमंडल का निर्माण करती हैं। तो जैवमंडल में देखिए हमारे पास ऑप्शन में ए बी सी डी चार ऑप्शन है। ऑप्शन में है क्रमशः भूमि, जल, वायु, पौधे और पशु। दूसरा है पर्यावरण के विभिन्न परिमंडल, मनुष्य का तात्कालिक परिवेश, पौधे और पशु जगत। देखिए जब भी जैवमंडल की बात आएगी तो इसमें लगभग सारी चीजें कवर हो जाएंगी, इस बात को आपको ध्यान रखना है। ठीक है, जबकि हम जब इन बी, सी और डी ऑप्शन में देखते हैं तो इसमें कुछ ना कुछ छूटा है। यदि इसमें पौधे और पशु जगत की बात करें तो बाकी चीजें छूट जाती हैं, अजैविक घटक इसमें छूट जाते हैं। मनुष्य का तात्कालिक परिवेश की बात करें तो इसमें प्राकृतिक परिवेश छूट जा रहा है। जब हम पर्यावरण के विभिन्न परिमंडल की बात करते हैं तो कहीं ना कहीं इन तीनों का समुच्चय छूट जा रहा है। इस वजह से ऑप्शन इस प्रश्न का सही जवाब होगा जिसमें भूमि, जलवायु, पौधे और पशु सभी शामिल हो जाते हैं। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित कथनों के आधार पर वनों के प्रकार की पहचान कीजिए। देखिए और हमारे पास कथन क्या है, ये घने वन भूमध्य रेखा के पास पाए जाते हैं। दूसरा, यहाँ अत्यधिक वर्षा होती है तथा इन क्षेत्रों में कभी शुष्क मौसम नहीं होता। आपको इन कथनों के आधार पर ही सही विकल्प का चयन करना है। Option A B C D है। क्या क्या है? उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वन, शीतोष्ण सदाबहार वन, उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन, शीतोष्ण पर्णपाती वन। यदि हम बात करें पृथ्वी की, देखिए मान लीजिए पृथ्वी है और पृथ्वी में साढ़े तेईस डिग्री से साढ़े तेईस डिग्री नॉर्थ से साढ़े तेईस डिग्री साउथ तक हम मानते हैं कि यह उष्णकटिबंधीय क्षेत्र है। फिर उसके बाद हम शीतोष्ण कटिबंधीय क्षेत्र को मानते हैं, आ, उसके बाद हम शीतोष्ण कटिबंधीय क्षेत्र मानते हैं, और फिर आगे शीतकटिबंधीय। और इसी आधार पर विभिन्न प्रकार के तापकटिबंधों के आधार पर ही अलग अलग स्थितियां हैं और इन्हीं स्थितियों के आधार पर क्या है, विभिन्न प्रकार की वनस्पतियां इन क्षेत्रों में, इन रीजन में पाई जाती है, कुछ खास विशेषताओं को लिए हुए। जो उष्णकटिबंधीय हिस्सा है यहाँ पर टेम्परेचर बहुत अधिक होता है। टेम्परेचर के बहुत अधिक होने से यहाँ नमी बहुत अधिक होती है, यहाँ आर्द्रता बहुत अधिक होती है, जिस वजह से वाष्पीकरण अधिक होने की वजह से बादलों के निर्माण के बाद यहाँ वर्षा भी अधिक होती है। यानी उष्णकटिबंधीय क्षेत्र वह रीजन है जहाँ पर सर्वाधिक वर्षा होती है और सर्वाधिक वर्षा होने की वजह से या अत्यधिक वर्षा होने की वजह से यह जो क्षेत्र है वह कभी भी शुष्क मौसम वाला नहीं होता है। और इसी वजह से यहाँ पर जो वनस्पतियाँ पाई जाती हैं, मान लीजिए भूमध्य रेखा ही कहते हैं हम, तो यहाँ से शून्य डिग्री अक्षांश है, इसे हम भूमध्य रेखा विषुवत रेखा कहते हैं। इसके साढ़े तेईस डिग्री नॉर्थ, साढ़े तेईस डिग्री साउथ ये उष्णकटिबंधीय रीजन है। तो जो भूमध्य रेखा है यानी शून्य डिग्री अक्षांश है, इसके आसपास ही ये वन पाए जाते हैं, है ना। और सदाबहार वन भी हो सकते हैं, उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वन भी हो सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर सदाबहार वन अमूमन ज़्यादा पाए जाते हैं, आपको ध्यान रखना है उष्णकटिबंधीय क्षेत्र में, ठीक है। तो कहीं ना कहीं ये जो दोनों कथन है कि ये घने वन भूमध्य रेखा के पास पाए जाते हैं, बिल्कुल भूमध्य रेखा के पास ये घने वन पाए जाते हैं। यहाँ अत्यधिक वर्षा होती है और इन क्षेत्रों में कभी शुष्क मौसम नहीं होता। ये उष्णकटिबंधीय जो सदाबहार वन है उनके बारे में ही ये बातें कही गई हैं। तो ध्यान रखिएगा इस प्रश्न के यदि हम सही जवाब की बात करें तो उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन ऑप्शन सी इस प्रश्न का सही जवाब होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगले प्रश्न को, अगले प्रश्न पर चर्चा करते हैं। अगला प्रश्न है जो सहारा मरुस्थल के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। कथन क्या है? इसका क्षेत्रफल दस दशमलव चार पांच मिलियन वर्ग किलोमीटर है। ट्यूनीशिया देश का बड़ा हिस्सा सहारा रेगिस्तान से आच्छादित है। सहारा रेगिस्तान में ऊंचे पठार और चट्टानी सतह भी शामिल है। और आप में आपको इनमें से सही विकल्प का चयन करना है, ठीक है। अब देखिए सही विकल्प के चयन में आपके पास ऑप्शन क्या है, ए बी सी डी, चार ऑप्शन है। एक और दो सही है जबकि तीन गलत है, ठीक है। दो और तीन सही है जबकि एक गलत है, एक और तीन सही है जबकि दो गलत है, और आपके पास डी ऑप्शन है एक दो तीन तीनों सही है। देखिए ये प्रश्न दो हज़ार इक्कीस में पूछा गया था। अब यदि सबसे पहले इंपॉर्टेंट बात यहाँ पर यह हो जाती है कि इस पूरे क्षेत्र में आखिर इसे सहारा रीजन यानी सहारा मरुस्थल, क्या सहारा मरुस्थल की जब बात आएगी तो आपको ध्यान रखना है कि सहारा मरुस्थल या सहारा सहारन डेजर्ट ये कहाँ पर है? ये अफ्रीका में है, ठीक है। और अफ्रीका के रीजन में होने की वजह से यह क्या है, ये बहुत ही फेमस क्षेत्र है कहाँ का, अफ्रीका का। लेकिन यह मरुस्थल है और सहारा मरुस्थल के विस्तार को कम करने के लिए, चूंकि ये लगातार दक्षिण अफ्रीका तक फैला जा रहा है, तो इसके विस्तार को कम करने के लिए वहाँ पर एक हरित पट्टी, किसकी, वृक्षों की हरित पट्टी तैयार की जा रही है ताकि सहारा रेगिस्तान के जो विस्तार है अफ्रीका में इसे रोका जा सके। तो आपको ध्यान रखना है इसके बारे में, ठीक है। अब यदि हम सहारा रेगिस्तान की बात करें आ, कि आ, आप इसे एक इमेज में देखें कि यह कहाँ पर है, तो ध्यान रखें सहारा रेगिस्तान में यह क्षेत्र इंपॉर्टेंट है। ये ये जो अफ्रीका में क्षेत्र है यही दरअसल सहारा रेगिस्तान क्षेत्र है, ये सहारा रेगिस्तान, ठीक है, सहारन डेजर्ट। और सहारन डेजर्ट का क्षेत्रफल अपने आप में बहुत अधिक है। देखिए इतने सारे देश ये कवर करके रखता है। और ट्यूनीशिया का अधिकांश क्षेत्रफल कहाँ पर है? सहारा डेजर्ट, डेजर्ट में कवर हो जाता है, सहारा मरुस्थल में कवर हो जाता है, ठीक है। तो ये आपने क्या देखा प्रमुख रूप से जो सहारन डेजर्ट वाला क्षेत्र है, यह एरिया आपने देखा, इसमें कौन-कौन से देश शामिल हैं ये आपने देखिए। देश का जो आपको स्क्रीनशॉट है, चाहे इसका स्क्रीनशॉट ले ताकि आपके इसकी जो कंट्रीज हैं वे क्या हो जाएंगी, याद हो जाएंगी, ठीक है। अब यदि हम बात करें सहारन डेजर्ट के बारे में, है ध्यान रखिएगा, तो यह सहारन डेजर्ट, यह इसमें क्या लिखा है, दस दशमलव चार पाँच मिलियन वर्ग किलोमीटर तक फैला है। ऐसा नहीं है, आप इसे मानकर चलिए कि यह बानवे लाख किलोमीटर वर्ग तक फैला है, ठीक है, बानवे लाख किलोमीटर वर्ग तक फैला है, ठीक। आ, यदि पहले कथन की बात करें तो पहला कथन यहाँ पर गलत हो जाता है। दूसरा, ट्यूनीशिया देश का बड़ा हिस्सा सहारा रेगिस्तान से आच्छादित है। ये आपने अभी इमेज में देखा भी कि जो ट्यूनीशिया देश है इसका अधिकांश हिस्सा कहाँ पर है, सहारन डेजर्ट में शामिल हो जाता है। तो इस तरीके से यहाँ दूसरा कथन सही है। तीसरा कथन है सहारा रेगिस्तान में ऊंचे पठार और चट्टानी सतह भी शामिल है। ये बात सही है, दरअसल इस रीजन में ये ऊंचे ऊंचे पठार और चट्टानी सतह क्या है, शामिल है। तो यहाँ दूसरा और तीसरा कथन सही है, पहला कथन गलत है। तो देखते हैं हमारे ऑप्शन में, ऑप्शन बी में है दो तीन सही है लेकिन एक कथन गलत है। इस तरीके से ऑप्शन बी इस प्रश्न का क्या होगा, सही जवाब होगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगले प्रश्न पर चर्चा कर लेते हैं। अगला प्रश्न है, भूमध्य सागरीय वनस्पति निम्नलिखित में से कौन से क्षेत्र में पाई जाती है? हमारे पास ऑप्शन है जिसमें पहला कथन है मध्य अमेरिका, दूसरा संयुक्त राज्य अमेरिका में कैलिफोर्निया, तीसरा है दक्षिण पश्चिमी अफ्रीका और चौथा है दक्षिण पश्चिमी ऑस्ट्रेलिया। अब देखिए इसमें आपको सही विकल्प का चयन करना है। ए बी सी डी आपके पास चार ऑप्शन है। ऑप्शन क्या है क्रमशः, केवल एक दो तीन, केवल एक दो चार, केवल दो तीन चार, केवल एक तीन और चार। यदि हम बात करें भूमध्य सागरीय वनस्पतियों के बारे में, ध्यान रखें भूमध्य सागरीय वनस्पतियां यानी क्या, भूमध्य सागरीय वनस्पतियां जो कि भूमध्य सागरीय क्षेत्रफल है वहां पर पाया जाता है, ठीक है, वहां पर पाई जाने वाली वनस्पतियों को हम भूमध्य सागरीय वनस्पतियां कहते हैं। अब इंपॉर्टेंट बात कि इसका रीजन या इसका विस्तार कहाँ पर है, क्योंकि हम अपने प्रश्न के मुताबिक यदि देखें कि जो भूमध्य सागरीय वनस्पतियां हैं, हैं कहाँ पर, तो देखिए ये इसका मैप है। जो भूमध्य सागरीय वनस्पतियां हैं उनमें क्रमशः यह क्षेत्र है, देखिए दक्षिण पश्चिमी अफ्रीका, दक्षिण पश्चिमी ऑस्ट्रेलिया और कुछ हिस्सा किसका है, कैलिफोर्निया वाला हिस्सा है, और यहाँ पर यह रीजन जहाँ पर भूमध्य सागरीय क्षेत्रफल क्षेत्र है, तो वहाँ पर ये वनस्पतियाँ पाई जाती हैं। यदि हम हमारे ऑप्शन की बात करें, देखिए मध्य अमेरिका तो शामिल नहीं था, आपने देखा संयुक्त राज्य अमेरिका में कैलिफोर्निया वाला हिस्सा शामिल था, दक्षिण पश्चिमी अफ्रीका वाला हिस्सा भी शामिल था और दक्षिण पश्चिमी ऑस्ट्रेलिया भी शामिल था। तो दो, तीन और चार इसमें चार इसमें शामिल हो जाते हैं। तो ऑप्शन सी इस प्रश्न का सही जवाब हो जाता है भूमध्य सागरीय वनस्पतियों के संदर्भ में। और चर्चा की जो आपके Geography सेगमेंट से इंपॉर्टेंट थे, जिन्हें समझने और जानने की हमने कोशिश की है। ठीक है, तो मिलते हैं हमारी अगली वीडियो में, तब तक आप पढ़ते रहें, रिवीजन करते रहें। शुक्रिया।